का जो लेटर जो आया है उसमें आपको क्या खास चीज लगी है, क्या हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं उसमें?
देखिए, एक्सपेक्टेड लाइंस पे Berkshire Hathaway के चेयरमैन Warren Buffett साहब ने सबसे पहले तो एक बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज लिखा है charlie munger के लिए कि उस वो उसके आर्किटेक्ट थे, इनकी जो दोस्ती थी आने वाली जनरेशन बोलेगी क्या दोस्ती थी। हम हिंदी पिक्चरों में जय और वीरू की दोस्ती की ऐसी बात करते थे, मगर रियल लाइफ पे अगर हम बात करें तो you know जय और वीरू की दोस्ती फाइनेंशियल Markets में बहुत कम देखने को मिलती है और charlie munger और Warren Buffett की जो दोस्ती थी एक वैसी दोस्ती थी। फिर हालांकि काफ़ी बड़ा <coughs> काफ़ी बड़ा शेयरहोल्डर लेटर था। फिर उन्होंने ये लिखा है कि इस समय उन्हें यूएस के बाहर कोई बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दिखती हैं। तीसरा, वह इस समय कैश लेवल पर बैठे हैं और कैश लेवल पर बैठे रहेंगे, मगर उनका ये मानना है कि कोई बड़ा फाइनेंशियल डिस्ट्रेस अगर आता है कहीं पर, कहीं पर बड़ा प्राइस डिसलोकेशन आता है तो प्रिपेयर्ड है। मगर एक उस न्यूज़लेटर के अंदर जो मेरे लिए उभर कर आया है पर्सनली, वह यह उभर कर आया है कि उनका यह मानना है कि स्टॉक मार्केट के अंदर जो ग्लोबल लोगों की मानसिकता है वह कसिनो टाइप फीलिंग होने लगी है और इसका कारण यह है कि अब हम बहुत ही ज़्यादा शॉर्ट टर्म सोचने लगे हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ राइट है या गलत है, मैं कह रहा हूँ Warren Buffett साहब ने क्या लिखा है। देखिए, Berkshire Hathaway ने सिंपल बाय और होल्ड का फिलॉसफी अडॉप्ट करा है और उनका मानना है कि आप अगर शांति से बैठे रहें और आपको जब मार्केट में डिसलोकेशंस होते हैं तो अच्छे बिजनेस सस्ते मिलते हैं। आपने अगर दो या तीन बिजनेसेस अपने करियर में अच्छे निवेश करे हैं तो आपको बेहतरीन प्राइस एक्शन मिल सकता है। और ये उदाहरण मैं इंडिया के Warren Buffett, जिसे हम राकेश झुनझुनवाला कहते थे, कहते हैं, उनकी अगर लाइफ में मैं देखूं तो झुनझुनवाला साहब की जो वेल्थ आई है वो केवल पाँच शेयरों में ज़्यादा वेल्थ उन्होंने बनाई है। हालांकि उन्होंने पाँच सौ से ज़्यादा शेयर खरीदे थे, मगर more five to seven stocks have actually made nearly eighty percent of his wealth. तो बफेट साहब यही कहते हैं कि भाई आप कॉन्सेंट्रेटेड बेट्स लीजिए, अगर आप एक या दो दाव लगा देते हैं अपने जीवन के अंदर तो आपका फाइनेंशियल करियर चेंज हो जाएगा। और इस समय शॉर्ट टर्म के अंदर मार्केट में उनको लग रहा है कि कसिनो टाइप फीलिंग आ रखी है, जिसके अंदर लोग आज और कल पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, ना कि आने वाली ना कि आने वाले बिजनेसेस या उनके फ्यूचर पर।